चलिए अब आपको इस वक्त की बड़ी खबर से रूबरू करवा देते हैं मानसर ओवर थाना पुलिस को बड़ी सफलता मिली है जैपूर से इस वक्त की बड़ी खबर पुलिस ने अफरणत युवक को मुक्त करा दिया कार सवार पांच युवकों ने नरेंडर चौधरी का अफरण किया था और पुलिस ने अब इस युवक को मुक्त करा दिया है कल देश आम नाराइन विहार इलाके की पूरी घटना घटना के बाद पुलिस ने तुरित कारवाई की इस पूरे मामले पर पुलिस ने एक आरोपी को गरफतार भी किया है इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें चार आरोपियों की तलाश में फिलहाल पुलिस जुटी हुई है पारिवारिक मामले को लेकर नरेंद्र का अफरन हुआ था इसके बाद पुलिस ने मुख्त करवा दिया है उसे और पूरे मामले की जांच फिलहाल पुलिस कर रही है मांसरोवर्थाना पुलिस को बड़ी सफलता मिली है जैपूर से आपको खबर बता रहे हैं युवक का अफरन कर लिया गया था उसे पुलिस ने मुख्त करा दिया है पारिवारिक ये पूरा मामला बताया ज़ा रहा था कार्जवार पांच युवक को ने नरेंद्र चौधरी का अफरन किया था कल्देश शाम नारायन विहार इलाकी की पूरी घटना घटना के बाद पुलिस ने इस पूरे मामले पर तुरित कारवाई की और उसके बाद युवक को मुक्त करवा दिया गया और एक आरूपी भी पुलिस की गरफ्त में है फिलाल अधिक अपडेट के लिए हमारे समवादा था याद्वेंद्र शर्मा फिलाल फोनाईल पर हमारे साथ जूट चुके हैं याद्वेंद्र क्या ये पूरा मामला रहा और किस प्रकार से तुरंत कारवाई कर पुलिस ने इस युवक को मुक्त करवाया यहां पर एक युवक था जिसका नाम नरेंदर चौदरी है जिसके यहां पर किटनेप होने की सूचना पुलिस को मिली थी और उसके बाद लगाता कल देर राते ही जो साव में इसके लावा मांसुर नाना पुले से लगाता अभर्ट किये होगे जो युवक है उसकी यहां पर तलास कर रही थी युवक का किटनेप मांसुरोवर के जाराण विहार जो लाकब पड़ता है वहां दे किया गया था जब युवक है जो बाइक पर जा रहा था अचानक से 5 जो बदमास के कारस्वार वो आये और अचानक से आने के बाद उन्होंने जो युवक था उसकी मोटरोस का चाड़ागे से उसको उतीज उतार करके अपने साह कर ने जबरन पढ़ा करके इसके बाद जैसे ही यहाँ पर परीजोनों को सूचना मिली तो परीजोनों ने पुलिस आने में कंप्रेंड दी और उसके बाद लगाता है पुलिस पुरी देर रात इससे युवक की तलाश करती रही अंतय है यहाँ पर सुवह करी चार बजे जो मांसुर थाना पुलिस बड बदमास से उन में से एक युवक है जिसका नाम सुरेंदर सिंग है उसको यहाँ पर गिर्फतार किया है मगर पुलिस की कारवाई के दोरान यहाँ पर चार युवक ते वो मौके से फरार होगे लाल पुलिस तो लगाता रहे पूरे मामले की पूस्ताज बदमास पक्ड़ा पूस्ताज में सामने आया है कि पारिवादी के इस विवाद के चलते के ड्नैपिंगी पूरी वार्दा को अंजाम तिया गया था, इसमें किसी एक शादी से जुड़ा पूरा कोई प्रकरण बताया जा रहा है, जाद पूस्ताज के विवाद पता चलेगा कि असल जो को भी को भी कर अफाट किया है